वेलकम दोस्तों, ArvindSir Motivation चैनल पर आपका स्वागत है। मैं हूं Arvind Sir. मैं आपको इस चैनल पे प्रोवाइड करता रहता हूं इंफॉर्मेशन एंड मोटिवेशनल वीडियो। आज का ये जो वीडियो है वो बहुचर्चित है। क्या है? आर्यन खान ड्रग केस, केस में आया नया मोड़, उल्टा फंस गए समीर वानखेड़े। क्या है केस आप काफी हद तक जानते हैं, लेकिन आज मोड़ क्या है इसके बारे में डिस्कशन करेंगे। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक और शेयर कीजिएगा, ArvindSir Motivation चैनल को Subscribe कीजिएगा। चलिए बात को आगे बढ़ाते हैं। यहां देखिए, आपको जैसा मालूम होगा कि 2 अक्टूबर 2021 को जो मुंबई के क्षेत्रीय निदेशक समीर वानखेड़े के नेतृत्व में NCB, जो कि ड्रग का कंट्रोल करती है इंडिया में एजेंसी है, NCB की टीम ने देर रात शहर के तट पर एक क्रूज जहाज पर छापा मारा। आर्यन खान और कुछ अन्य को जहाज पर प्रतिबंधित दवाओं के साथ की जब्ती के सिलसिले में गिरफ्तार किया गया था, जबकि आर्यन खान के पास कोई भी ड्रग बरामद नहीं हुआ था। तो दो तारीख की, तीन तारीख की घटना है। देखिए, दो तारीख को छापा मारा और तीन तारीख को इन्होंने अपने कब्जे में इनको ले लिया। उसके बाद देखिए कई घटनाएं घटी। चौदह देखी इनकी जुडिशियल कस्टडी में भी ये गए। ओवरऑल बात करें तो आर्यन खान इस केस की वजह से तीन अक्टूबर से तीस अक्टूबर तक इनके साथ रहे, अपने घर से दूर रहे, क्योंकि इन्होंने उसके बाद इनको कस्टडी मिली और पूछताछ आगे बढ़ती गई। मीडिया में इन्होंने कुछ खुलासे भी किए जिससे ये पोर्ट्रे करने की कोशिश हुई कि आर्यन खान जी का, जो कि शाहरुख खान के बेटे हैं, इनका इंटरनेशनल ड्रग रैकेट से काफी लेना देना है। ऐसे मीडिया में उछलने लगी थी उस समय बातें कि जैसे ड्रग की सप्लाई वगैरह करने में इनका रोल है। बहुत ज्यादा ये बातें आगे बढ़ाई गईं। अब उसके बाद जब इंटरनेशनल ड्रग रैकेट से किसी का संबंध स्थापित किया जाए तो बहुत ही घनघोर अपराध वाली बात हो जाती है। लेकिन देखिए फिर क्या हुआ, अट्ठाईस दिन करीबन घर बाद पहुंचे थे तीस अक्टूबर को आर्यन खान, शाहरुख खान के बेटे। उसके बाद इस साल सत्ताईस मई दो हज़ार बाईस को NCB की जो अपनी इंटरनल इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट बनाई जा रही थी इसको देखने के लिए, उसमें जो चार्जशीट दाखिल की NCB ने, उसमें इनको आर्यन खान जी को क्लीन चिट दे दी गई। ये देखिए, NCB ने मामले में चार्जशीट दाखिल की, पर्याप्त सबूत के अभाव में आर्यन खान और पांच अन्य को क्लीन चिट दे दी गई। NCB ने खुद ही अपनी चार्जशीट में आर्यन खान को बरी कर दिया। लेकिन अब ये अट्ठाईस दिन कस्टडी में थे, कुल मिला के घर से दूर थे और बड़ी पीड़ा में थे। बहुत हिंदुस्तान में इसके चर्चे भी थे क्योंकि शाहरुख खान सुपरस्टार के बेटे जो हैं। खैर आगे देखिए अब क्या हुआ, आज की न्यूज क्या है, यहां पर देखिए लिखा भी हुआ है, अगर आपको दिख पा रहा हो, अक्टूबर उन्नीस, 2022। ये Aryan Khan deliberately targeted role of 8 officials under scanner. मतलब अब जो रिपोर्ट दी है, जो इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट उसके बाद बैठाई गई कि अगर इनको क्लीन चिट मिल गई थी तो इनका नाम क्यों आया, इनको क्यों फंसाया गया, तो उस पर इन्वेस्टिगेशन हुआ। उसकी रिपोर्ट जब आई है उसमें यह बताया गया कि आर्यन खान को जानबूझकर टारगेट किया गया था। ये कौन कह रहा है? NCB ही कह रही है कि आर्यन खान डेलिबरेटली मतलब जानबूझकर टारगेट किया गया, और इसको लेकर 8 जो ऑफिशियल्स हैं, 7 से 8 NCB के ऑफिशियल्स, उनको स्कैनर में उनके खिलाफ इंक्वायरी होनी चाहिए कि वो ऐसा क्यों किए हैं, क्यों किए हैं इसका जवाब नहीं मिल पाया है। अब देखिए आगे की घटनाक्रम क्या है जो मैं आपको क्लैरिटी से दिखाऊं। NCB's vigilance team probing the Aryan Khan case on Tuesday submitted its inquiry report in Delhi headquarters and many shortcomings were found in the investigation. इन्होंने कहा कि जो आर्यन खान के खिलाफ उनको पकड़ा गया था उसमें बहुत ज्यादा इन्वेस्टिगेशन की खामियां थीं। ये पहला तत्व उजागर किया NCB की इंटरनल रिपोर्ट ने, इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट में। The investigation team of NCB has found the role of 7 to 8 officials, NCB officials, suspicious, संदेहजनक है उनका हिसाब किताब। In this case, the vigilance team of NCB found in its investigation that the Aryan Khan case was not investigated properly, as Aryan Khan was deliberately targeted and why it was done, it is not yet known. इनकी इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट में निकल के आया कि आर्यन खान जी का डेलिबरेटली फंसाने के लिए किया गया मामला है। जो उस समय बनाया जा रहा था केस उसमें बहुत ज्यादा खामियां थीं, लेकिन ऐसा क्यों फंसाया जा रहा था इसके बारे में कोई जानकारी नहीं मिल पाई है। अब वो जानकारी के लिए जो ऑफिसर्स हैं 7-8, उनके ऊपर फर्दर इन्वेस्टिगेशन हो, उनसे पूछताछ हो कि भाई ऐसा आप क्यों कर रहे थे, क्या मसला है, ये बात पता चले। खैर अब इसमें आगे की बात जो चली, drugs on cruise case, NCB suggest action against Sameer Wankhede. जो समीर वानखेड़े साहब के नेतृत्व में जो आर्यन खान को पकड़ा गया था उसके खिलाफ उनके ऊपर इन्वेस्टिगेशन चलाने की बात कही गई है। 7-8 ऑफिसर्स में ये भी हैं। अब देखिए, अब जब ये बात उठी कि ये समीर वानखेड़े साहब के ऊपर इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए, तो समीर वानखेड़े साहब ने क्या किया, आईपीएस ज्ञानेश्वर सिंह के खिलाफ, जिन्होंने रिपोर्ट बनाने में महत्वपूर्ण रोल अदा किया इन्वेस्टिगेशन का, उनके खिलाफ ये एनसीएससी पहुंच गए हैं। एनसीएससी क्या है? National commission of schedule caste.
और national commission of schedule caste में जाके ये इन्होंने बोला है कि मेरे को डिस्क्रिमिनेट किया गया है, यानी इस इन्वेस्टिगेशन में मेरे को अलग तरीके से पेश किया गया और मुझे फंसाया जा रहा है, तो मुझे इससे बचाया जाए। तो जो एनसीएससी है उसने NCB को बोला है कि हम इसका इन्वेस्टिगेशन करेंगे पहले कि हमारे समीर वानखेड़े जी के खिलाफ जानबूझकर फंसाने की प्रक्रिया तो नहीं चल रही है। जब ये इन्वेस्टिगेशन पूरा करके हम रिपोर्ट सबमिट करेंगे आपको, तभी आप कोई इंक्वायरी इसके उनके ऊपर कर सकते हैं NCB को, तब तक आप कोई इंक्वायरी नहीं करेंगे। तो ये देखिए नया टर्निंग पॉइंट है और ये देखिए कहां से कहां पहुंचा दिया इन्होंने, एनसीएससी पहुंच गए। क्या मुद्दा लेके? मुद्दा ये लेके कि मेरे खिलाफ जो जांच की गई है वो ठीक नहीं की गई है, मेरा नाम और पकड़ रहे थे ये आर्यन खान साहब को। खैर आगे देखिए, अब ट्विटर पे हमेशा बवाल मचता है, तो कुछ लोगों का ये कहना है, जैसे यहां पर आप देख पाएंगे कि once again it is proved money power, मतलब कुछ लोग कह रहे हैं कि जो लोग अमीर होते हैं वो अपनी मनी पावर को यूज करके कुछ भी कर सकते हैं, यानी आर्यन खान को बचाने में Sharukh khan ने अपने पैसों का इस्तेमाल किया, वरना ये ऐसा मानते हैं कि वो कल्प्रिट है या वो गलत आदमी था, गलत बच्चा है। एनीवे देखिए ट्रू, एक अगला बंदा उसके साथ कह रहा हाँ हाँ बिल्कुल ठीक बोल रहे हैं आप, true it is all money power, cleaning image job done perfectly of AK through it's may spoil some more's life. मैंने भी ये कन्विंस्ड है कि कोई कुछ भी कहे, कोई जांच कुछ भी कह दे, क्लीन चिट भी दे दे, लेकिन जो बात उछली है वो सही है। खैर कुछ लोग इनके फेवर में भी हैं जो लिखते हैं really NCB took this long to realise what was very evident within a few days of suspicious arrest of Aryan Khan. कुछ लोगों का कहना है कि NCB को बहुत देर से पता चला कि भाई ये आर्यन खान निर्दोष हैं, क्योंकि शुरू में ही अंदाजा था उसको कि ये निर्दोष हैं। और ये थोड़ी सी बात अगर आप सोच के मुझे बताएं कि आप इस बारे में क्या सोचते हैं। एक तरफ बात यह है कि जैसा लोग कह रहे हैं कि पैसे का यूज करके इमेज को क्लीन कर दिया गया, Sharukh khan बड़े आदमी हैं, वर्चस्व है, पैसे की कमी नहीं है, अपने पावर को यूज किया और इमेज को क्लीन कर दिया। और एक तरफ लोग कह रहे हैं कि अब जाके न्याय हुआ है इन्वेस्टिगेशन का कि भाई कुछ लोगों ने जानबूझकर इनको फंसाने की कोशिश की है। तो आप ये कमेंट करके बताएं कि आपको क्या लगता है, क्योंकि कुल मिला के ध्यान रखिएगा 28 दिन Sharukh khan का बेटा Sharukh khan कुछ नहीं कर पाए उस समय, 28 दिन वो जेल में या NCB की कस्टडी में रहा, अपने घर से दूर रहा 28 दिन, एक दिन दो दिन नहीं, और उसमें उनका कोई पैसा या कोई चीज काम नहीं आई। खैर फिर भी आपका मत आपका कमेंट किधर जाता है? इस तरफ की NCB ने अपनी गलती में सुधार किया और गलत आदमियों के खिलाफ NCB रिपोर्ट जारी कर रही है, उनके ऑफिसर्स के खिलाफ, या फिर Sharukh khan ने पैसों का और शक्ति का प्रदर्शन करके आर्यन खान की इमेज को क्लीन कर दिया है। आप कमेंट करके बताइए कि आपकी क्या राय है। Thank you very much. अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर कीजिएगा, ArvindSir Motivation चैनल को Subscribe कीजिएगा। मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में, तब तक रहिए खुश, इन्फॉर्म्ड रहिए और हमेशा ऑब्जर्वेशन अच्छा कीजिए। Thank you, best wishes from my side.